हलो फ्रेंड्स, वेल्कम बैक, अज हम बनाने जा रहे हैं एक ही डो से तीन तरह के स्नेक्स तो यहां रूपर खुब मीटा खा लिया, अब कुछ नमकीन और चटपटा हो जाए तो हम आज एक ही डो से बनाने जा रहे हैं तीन तरह के स्नेक्स तो चली शुरू करते हैं यहां मैं ले रही हूँ आद्धा किलो मैदा चली इसे पहले चान लेते हैं एक चली ले ली है मैंने और उसमें थोड़ा-थोड़ा करके इसी चान लेंगे चानने से क्या होगा? इसके अंदर एयर बन जाएगी जिसे जो हमारे स्नैक्स हैं वो बहुती सॉफ्ट बनेंगे और खस्ता बनेंगे यह देखें, सारा मैदा चान लिया है मैंने और अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले सबसे पहले मैं डाल रही हूँ है यहां पर आदा चमच, जीरा साबुत जीरा लिया है मैंने और लिया है आदा चमच कुटी भी काली मिर्च इससे बड़ा ही अच्छा टेस्ट आता है और ले रहे हूं आदा चमच अजवायन जिसे हाथों की बीच में इससे करश करके डालें उससे इसकी खुश्पू और विजादा आती है और साथ में ले रही हूं मैं दो चमच नमक अब पहले इसे सुका ही मिक्स कर लेंगे और अब डालेंगे इसमें ओयल यहाँ पर हम इसको मौयन के लिए यूज़ कर रहे हैं तो यह मैंने पहले एक चोथाई कप ही डाला है दिखी इस तरह से मिक्स करेंगे इसको हातों से और एक चोथाई कप में और डाल रहे हूं टोटल मैंने यहाँ पर अधा कप तेल डाला है मौयन आप इतना डालें कि अच्छी तरह से यह जब हम इसको हातों में लेकर के बादें तो यह अच्छे से बन जाए इस तरह से देखी इस तरह से बन जाना चाहिए इतना हमें इसमें मौयन डाला है और एक लास पानी ले रहे हो और इससे हम गों देंगे आटा हमें ऐसे घुनना है जो ना तो जादा ही नरम हो और नहीं जादा सकतो यानि कि semi soft हमें आटा गुनना है ताकि हमारे जो snacks हैं वो बहुत ही घस्ता बनें देखें इस तरह से हमने semi soft आटा गुन लिया है और इस पर थोड़ा सा तेर लगा देंगे और इसको कुछ तेर के लिए हम ढग देंगे ताकि यह अच्छे से सेट हो जाया आटा डग दिया है मैंने और देखें यहां पर 3-4 गिलास ही हमारे यूज हुआ है अब एक बोल में मैंने दो चम्मच कॉन फिला लिया है और दो चम्मच ही इसमें डालेंगे तेल यह हम स्लेरी बना रहे हैं हमारे snacks के बीच में लगाने के लिए इस तरह से दोनों को mix कर लेंगे हम एक लेप की तरह बनाएंगे इससे बस देखिए सारे इसके जो टम्स है वो निकल जाने चाहिए यह देखिए हमारा आटा भी बिल्कुल सैट हो चुका है चलिए एक बार फिर इसको हलकी हाथों से मर लेते हैं ताकि हमारा जो डू है वो बहुत अच्छे से तियार हो जाए यह देखिए ना तो जादा सॉफ्ट है ना ही जादा टाइट है चलिए अब मैं इसके दो पोर्शन कर रही हूं एक जादा थोड़ा जादा लिया है मैंने और यह थोड़ा कम लिया है क्योंकि हमें तीन स्नेक्स बनाने है और जो बाकी है उसको हम डग करके साइट भी रख इस तरह से पहले में सारी तोड़ के रख लेती हूं देखिए इस तरह से आपको चोटी शुटी बनानी है अब इसको हाथों में लेकर एक पेड़ा बनाएंगे और इसकी पुड़ी भी लेंगे हम इस तरह से पतली पतली बेलनी हैं ज्यादा मोटी नहीं करनी है क्योंकि हमें उसकी लेयर्स बनानी है तो जितनी पतली हो सके आपको पतली पुड़ियां बेलनी है इसकी इस तरह से शेप का कोई वह ना करें कि अगर शेप आकर गोल नहीं आ रही है तो कोई बात नहीं क्योंकि हमें इसे फोल्ड ही करना है और जो हमने पिसलरी बनाई थी वह इसके बीच में लगाएंगे और इस तरह से हम फोल्ड कर देंगे तो एक समोसे का शेप आजाएगा जोकि बहु यह देखिए इस तरह से पहले हम पूरी बनाएंगे और उसके बीच में यह हमने जो लेप बनाया था यह सलेरी बनाए थी वो लगाएंगे और इसको इस तरह से फिला देंगे और जैसे हम समोसा बनाते हैं, सेम उसी प्रसेस से हम इसको फिर से फॉट कर देंगे तो एक kangular shape में हमारा ये snack बनके त्यार होगा, ये देखे ये shape हमें बनानी है, ना ज Bright जादा मोटा और ना जादा पतला देखे मैंने सारे बना के त्यार कर लिए हैं इस तरह से और अब हम एक चाकू की हेल्प से या एक किसी फोर्ट से इस तरह से इसको गोद देंगे ताकि जब हम उन्हें तले तो यह फूले नहीं और बाकी का जो बट्रा हुआ आटा है हम उसे फिर से अच्छे से मल लेंगे और इसके भी मैं दो पोर्शन कर लूँगे क्योंकि हमें तीन तरह के स्नैक्स बनाने हैं गई देखें मैं इसको भी दो कड़ लेती हूं और साइड में जो बचा है उसे डखके रख देंगे अग फिर से टाकि वह सुखे नहीं और इसको इस तरह से अल करकि और इसे बेल रहे हूं पूरा एक साथ बेल रहे हूं और इसको हम काटेंगे जैसे हम लोग सांखे बनात और मैंने ना जादा मोटा लिया है ना जादा ही पतला किये जादा पतला करेंगे तो बहुत क्रिस्प हो जाएंगे अब हम इसे पतली पतली स्ट्रिप्स में इस तरह से काट लेंगे और सारी इस तरह से पतली इसमें काटके और यह से हम तिर्चा भी काट देंगे आप किसी भी शेप में आप काटना चाहें लेकिन हम जो सांके बना रहे हैं उसमें इसी तरह की शेप आती हैं हलवाई लोग भी आपने देखा होगा इसी शेप में काटते हैं और जो बाकी बचावा था उसे भी मैंने बेल लिया है उसको मैंने थोड़ा मोटा ही रखा है और एक धक्कन जो दवाई की कैप पे आता है वो मैंने लिया है आपको इस अब धक्कन यूज कर सकते हैं उस तरह से मैं इसे अर्ध जंद्राकार शेप में काट रहे हूं ये की इस्तरह से बहुत सुन्दूर शेप लग रहा है इसा लग रहा है चांद हो अब हम तर लेते हैं को मैंने तील गरम कर दिया है और ये वाउल डाल के देक रहे हैं हम इसमें लेकि ना दीरे दीरे वह बबल्बस निकल रहे हैं तो तीयल हमें ज्यादा गरम नहीं करना है प पर से तो राउन हो जाएंगे लेकिन अंदर से कच्छे रह जाएंगे देखिए हमारी पॉल पराच्यू की है धीरे से अब हम एक एक करके सारे इसमें जो हमने ट्राइंगल शेप बनाये थे वो डाल देंगे एक करके ही डालें आप एक साथ ना डालें क्योंकि तेल ठंडा हो फराती जा रहे हैं हलकी हो रहे हैं उपर आ रहे हैं अब सब थोड़ी देर इसी थाड़े तलने देंगे बिना हिलाए और विलकुल लो फिलीबाटñ पर ही तलना है नह बह directional हिलेंगे तर दिनदी थीरी इनको हिला लेंगे या और गेशिक ने चिपके और आप हमें इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक तलेंगे अब देखिए नीचे से सिख चुकी है आप एक को इस तरह से पलट लीजिए आप ताकि इस दोनों तरफ से अच्छी तरह से तल जाएं आप देखें किस तरह से लिए निकल के आ रही है देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं चलिए हम इने निकाल लेते हैं बहुत ही अच्छा कलर आ गया है इनमें और इस तरह से लो फ्लेम पदीरी दिरी तलने से इसमें बहुत ही अच्छा कलर भी आता है और बहुत ही खस्ता बनती हैं हमारी स्नेक्स देखिए सारी तल करके त्यार कर ली है मैंने चलिए अब दूसरी भी निकाल लेते हैं इसी तरह से बाकी बचीवी जो हमारे ट्रैंगल शेप्स हैं या ट्रैंगल पपड़ियां आप जो भी इसे नाम देना चाहें वह भी हम इसे रसे निकाल लेंगे प्टाफट से बनके त्यार हो चुकी है और इने भी हम निकाल लेंगे लेज़ देख रहे हैं आप इनकी एक एक खुल को जो आ रही है कितना सुंदर लग रहा है यह बी त्यार हो गया और हमारे जो सांके हैं उने भी तर लेते हैं तो तेर जादा गरम हो जाएगा पूरे त्योहारों के सीजन में अगर आप मीठा खाखा के बोर हो चुके हैं तो कुछ नमकीन खाने की या चटपटा खाने की इच्छा होती है तो आप इस तरह से एक ही डो से तीन तरह के स्नैक्स बना सकते हैं आप चाहें तो इनने मॉणिंग ब्रिक्पस्ट में भी खा सकते हैं या फिर शाम को च्पंडृ ने खा सकते हैं बहुत ही टीस्टी लगते हैं चलिए इनिंहें हिला लेते हैं लेकित अब सारे उप़र आ चुक के हैं तैर नहीं हिला लेते हैं तक इस अब ही तरफ से अच्छे से तल जाये है इन्हें भी गूर्डन ब्राउन कलर आने तक हम तलेंगी कुछ लोग इने हलके कलर में ही खाना पसंद करते हैं जादा ब्राउन कलर नहीं अच्छा लगता है लेकिन वो खस्ता दो बनते हैं लेकिन नरम रहते हैं और जब हम ब्राउन कलर होने तक इने तलते हैं तो वो बहुत ही क्रिस्पी और खस्ता भी बनते हैं तो हमेशा जब भी आप तले तो इन पे हलका ब्राउन कलर आने तक ही इने तले वो ज्यादा ही अच्छे लगते हैं ये भी हमारे त्यार हो चिके हैं इने भी निकाल लेते हैं देखिए अच्छा कलर आगया है इनका भी और बाकी जो हमने अपने बनाए थे नमकीन काजू के लिए जो हमने काजू का शेप में बनाए थे उन्हें भी तलेंगे अब लास्ट में ठीके जब तक ही तल कर त्यार होते हैं हम इनके लिए मसाला बना लेते हैं यहां एक बोल में मैंने लिया है आदा चमच नमक और आदा चमच काला नमक और इसके साथ हम लेंगे आदा चमची चाट मसाला पाउडर और आदा चमच लेंगे लाल मेच का पाउडर आप चाहें तो इसमें काली मेच का पाउडर भी डाल सकते हैं लेकिन हमने अपने डो म में भी डाला थकाले में चिसली नहीं डालेंगे और इसे एक तरफ रख लेते हैं और यह देखिए काजु में हमारे बनके त्यार हो चुके हैं इने भी निकाल लेंगे देखिए कितनी संदर शेप लग रही है और इनने निकाल लेते एक बर्तर में और फटा फट से गरम गरम में हम यह मसाला इनमें मिक्स कर देंगे देखिए सारा प्रफ इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से और देखिए यह हमारे चटपटे काजु बनके त्यार है तो फ्रेंड्स सारे हमारे स्नेक्स त्यार हो चुके हैं यह देखिए यह हमारे चटपटे काजु और यह हमारे नमकीन लंबे लंबे सांखे जो की चाय के दोस्त कहे जाते हैं और यह हमारी पपड़ियां ट्रैंगॉलर पपड़ियां और देखिए कितनी सुन्दर लेयर्स बनके आ रही है अलग अलग खिलके और खस्ता कितनी हैं आप देखिए तोड़ते ही कितनी अच्छे तरश से भिखर रही है यह देखिए बहुत ही टेस्टी बनके त्यार होती है आप कब बना रहे हैं यह जरूर मुझे कमेंट करके बताएगा तो चलिए मिलते हैं फिर नई जैसे पी के साथ